Hello friends, welcome back to my channel. जैसे कि आप सभी देख रहे हैं, आज आप थंबनेल से ही समझ में आ गया होगा आपको थंबनेल किस चीज़ का है। तो हम देख लेते हैं, आपके जो टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड है उसकी डेट शीट आ चुकी है UP Board की। तो हम डेट देख लेते हैं किस डेट में कौन-कौन से एग्ज़ाम हैं। चलिए फिर हम देख लेते हैं। जो भी बच्चे अभी तक पढ़ाई नहीं कर रहे थे वो सभी बच्चे अब पढ़ाई में लग जाएं, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं रहा है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन को करने के लिए। सो अब हम देख लेते हैं एग्ज़ाम कब से स्टार्ट हो रहे हैं, हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट की जो परीक्षाएं हैं वो हमारी कब से स्टार्ट हो रही हैं। तो देखिए, हमारी जो ये डेट शीट आई है उसमें जो फर्स्ट एग्ज़ाम है वो हमारा 22 फरवरी 2024 से स्टार्ट हो रहा है, जो न्यू ईयर के बाद 22 फरवरी से स्टार्ट होगा, जिसमें फर्स्ट पेपर क्या है, साढ़े आठ बजे से ग्यारह पैंतालीस तक होगा। वो भी किस चीज़ का है, हिंदी का पेपर है। ठीक है, हिंदी का पेपर है, ये है टेंथ क्लास का। और जो ट्वेल्थ क्लास का है वो है सैन्य विज्ञान का पेपर है। ठीक है, इसी तरह से देख लेते हैं जो दो बजे से पेपर होगा, जैसे कि आप सभी जानते हैं दो बजे से जो पेपर होता है सेकेंड शिफ्ट में, वो पेपर होते हैं इंटरमीडिएट के, मतलब कि जो ट्वेल्थ क्लास में बच्चे हैं उनके पेपर होते हैं दो बजे से सवा पाँच बजे तक, जिसमें कि वाणिज्य का पेपर होगा। ठीक है, और यहाँ पर किस चीज़ का पेपर है, यहाँ होगा हिंदी, सामान्य हिंदी का। ओके, अब हम देख लेते हैं ये वाणिज्य का पेपर उनका है जो बच्चों ने वाणिज्य लिया हुआ, मतलब कॉमर्स लिया हुआ है। अब देख लेते हैं ट्वेंटी थ्री डेट में जो साढ़े आठ बजे से पेपर है वो पाली अरबी फारसी का है, और जो दो बजे से पेपर है वो संगीत गायन का है। इसी तरह से ट्वेल्थ क्लास का जो पेपर है वो है नागरिक शास्त्र का, ओके, जो कि साढ़े आठ बजे से होगा। लेकिन जो दो बजे से पेपर है वो पेपर है सामान्य आधारित विषय, ये देख लेंगे कृषि सस्य का है। ओके, अब हम देख लेते हैं उनका नेक्स्ट पेपर कब है। नेक्स्ट पेपर है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी का, मंगलवार का, जो कि पेपर है मैथ्स का। इसमें आपको फोर डेज़ का लीव मिल रहा है, मतलब कि थ्री डेज़ का ही लीव मानिए, फोर्थ डे आपका एग्ज़ाम है, तो आप मैथ्स की प्रिपरेशन अभी से ही करते रहें जिससे कि आप बाद में अच्छे से पेपर को कर पाएँ। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट पेपर किस चीज़ का, दो बजे से पेपर है ऑटोमोबाइल्स का, और ट्वेल्थ का किस चीज़ का पेपर है, गृह विज्ञान का। ओके, या फिर व्यवसाय अध्ययन वाणिज्य वर्ग के लिए, मतलब वाणिज्य वर्ग वो होता है जिसमें कॉमर्स के बच्चे होते हैं, जिन्होंने कॉमर्स लिया हुआ होता है, वो उसमें ही सब्जेक्ट आता है वाणिज्य विज्ञान का, वाणिज्य अध्ययन का। अब हम आगे देख लेते हैं जो ट्वेंटी एट फरवरी है, जो बुधवार में पेपर है, वो पेपर है साढ़े आठ बजे से सवा ग्यारह बजे तक संस्कृत का। जिन बच्चों के पास संस्कृत है टेंथ क्लास में उनका पेपर है।
और जो दो बजे से पेपर होगा वो होगा संगीत वादन का। अब देख लेते हैं ट्वेल्थ क्लास में किस चीज़ का पेपर है। अर्थशास्त्र का है और जिनके पास चित्रकला है या चित्रकला रंजन कला है उनका पेपर है। I hope यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे देख लेते हैं तो बच्चे ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, इसको जिस जैसे भी जो जो बच्चा टेंथ क्लास में है वो अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग डेट मेंशन करके अपने पास एक नोट बना के लिख लें। अब देख लेते हैं जो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फेबरी है उसमें किस चीज़ का पेपर है। जो टेंथ क्लास के बच्चे हैं उनका विज्ञान का पेपर है और जो दो बजे वो साढ़े आठ बजे से पेपर होगा, लेकिन जो दो बजे से पेपर है वो कृषि विज्ञान का पेपर है। ऐसे ही इंटर में जिन बच्चों का पेपर है फारसी का है या फिर लेखा शास्त्र है कॉमर्स वालों का, और है जीव विज्ञान या गणित का पेपर जिनके पास बायोलॉजी है या मैथ्स है। अब देख लेते हैं जो फर्स्ट मार्च को जो पेपर है, ट्वेंटी नाइन के बाद आपको छुट्टी नहीं है, नेक्स्ट डे ही आपका पेपर है। जिन बच्चों के पास टेंथ में मानव विज्ञान है, ह्यूमन साइंस है, उनका पेपर है और दो बजे से जिनके पास एनसीसी है उनका पेपर है। ट्वेल्थ क्लास में किस चीज़ का पेपर है, तो ट्वेल्थ क्लास में जो डिफरेंट लैंग्वेज हैं जैसे कि उर्दू, गुजराती, पंजाबी, बंगाली, मराठी, आसामी, उड़िया, कन्नड़, सिंधी, तमिल, तेलुगु या मलयालम या नेपाली, इनका पेपर है। लेकिन जो दो बजे से पेपर है वो पेपर है मानव विज्ञान का। ठीक है, जिन बच्चों पर ट्वेल्थ क्लास में मानव विज्ञान है उनका पेपर है। आगे देख लेते हैं जो दो मार्च है, दो मार्च में किन का पेपर है। दो मार्च में पेपर है जिनके पास टेंथ में हेल्थ केयर है और दो बजे से पेपर है उनका मोबाइल रिपेयरिंग का, जिनके पास इलेक्ट्रॉनिक वर्क है, इलेक्ट्रिशियन का। देख लेते हैं ट्वेल्थ क्लास में है संगीत गायन का, संगीत वादन का या नृत्य कला का, और दो बजे से जो पेपर है वो है इंग्लिश का। चलिए अब देखते हैं आगे दो तारीख के बाद किस चीज़ का पेपर है। अब है चार फोर डेट में पेपर आपका है टेंथ क्लास का अंग्रेजी का है और सुरक्षा का है दो बजे से। जो ट्वेल्थ क्लास का पेपर है कंप्यूटर, सस्य विज्ञान, कृषि वनस्पति, कृषि वनस्पति विज्ञान, द्वितीय प्रश्न पत्र, मतलब कि उन पर क्या होता है साइंस भी दो होते हैं ना उसी टाइप से, और कृषि अर्थशास्त्र सप्तम प्रश्न पत्र या फिर, और जो दो बजे से पेपर है वो है भौतिक विज्ञान का, मतलब कि फिजिक्स का, और जिनके पास मनोविज्ञान है, शिक्षा शास्त्र और तर्कशास्त्र, इन सभी का। नेक्स्ट पाँच तारीख में जो पेपर है पाँच मार्च को, पाँच मार्च को साढ़े आठ बजे से पेपर है गृह विज्ञान का, जो कि केवल महिलाओं के लिए है, बालिकाओं के लिए है गृह विज्ञान। ठीक है, अब इसमें देख लेते हैं जो पेपर हैं इनमें से आप चूज़ कर लीजिएगा किसका किस चीज़ का पेपर है। दो बजे से जो पेपर होगा वो कंप्यूटर का पेपर है जिनके पास कंप्यूटर है, और ट्वेल्थ में है भूगोल का पेपर या फिर कृषि जंतु विज्ञान का, जो ये पाँच तारीख में पेपर है पाँच मार्च में।
छः मार्च में किस चीज़ का पेपर है? छः मार्च में टेंथ क्लास का पेपर है साढ़े आठ बजे से, ड्राइंग का या फिर रंजन कला का, और दो बजे से है आईटी का या आईटीईएस का। ट्वेल्थ में है जिनके पास सिलाई शिल्प है, इन चीज़ का पेपर है या फिर इतिहास का पेपर है उन सभी का। आगे देख लेते हैं जो सात मार्च है, सात मार्च में जो पेपर है साढ़े आठ बजे से जिन बच्चों का पेपर है वो है सामाजिक विज्ञान का, ये टेंथ क्लास का पेपर है। और आगे इनका किस चीज़ का पेपर है? सिलाई का, जिनके पास सिलाई है, या फिर ट्वेल्थ क्लास में जो पेपर है उनका है रसायन विज्ञान या समाजशास्त्र का। मतलब कि जो साइंस साइड के बच्चे हैं उनका तो है केमिस्ट्री का पेपर और आर्ट साइड वालों का है समाजशास्त्र का पेपर। नौ मार्च में किस चीज़ का पेपर है? नौ मार्च में टेंथ वालों का है, जिनके पास डिफरेंट लैंग्वेज होती हैं, गुजराती, मराठी, उर्दू, इन सभी का पेपर है। और दो बजे से है इलेक्ट्रीशियन, इन सब चीज़ें का, ठीक है। ट्वेल्थ क्लास में देख लेते हैं, संस्कृत है जिनके पास उनका पेपर है, कृषि रसायन विज्ञान का है, ठीक है। तो ये आपकी डेट शीट है पूरी। जो बच्चे अभी तक अपनी स्टडी में नहीं लगे हुए हैं वो कंटिन्यूअसली अपनी स्टडी को स्टार्ट कर दें। और मैं भी आपके लिए वीडियोस लाती रहूँगी, तो चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक डन कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास भी शेयर कर दीजिए, जिससे कि उनको भी इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि एग्ज़ाम कब से हैं। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Like and subscribe my channel. Thank you for watching.